सोमवार को बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी चमोली जिले के दूरस्थ गांव सवाड़ पहुंचे, जहां उन्होंने शहीद सम्मान रथ को हरी झंडी दिखाकर शहीद सम्मान यात्रा का शुभारंभ किया। इस दौरान जेपी नड्डा और सीएम धामी ने शहीद स्मारक पर वीर शहीदों को श्रद्धांजलि देते हुए उन्हें याद भी किया। इस दौरान उनके साथ केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट, मदन कौशिक, उत्तराखंड के सैनिक कल्याण मंत्री गणेश जोशी समेत बद्रीनाथ विधायक महेंद्र भट्ट और थराली विधायक मुन्नी देवी शाह भी मौजूद रहीं।
हमारे देश के लिए, चाहे वो प्रथम युद्ध हो या द्वितीय विश्व युद्ध हो, जिन्होंने अपने देश के लिए अपने प्राणों का बलिदान दिया है, अपनी शहादत की है, उन सभी को आज नमन करने का अवसर मेरे सामने आया है। मित्रों, मैंने सैनिक की वीरता बाल्यकाल से ही देखी है, पर मैंने उनके परिजनों के संघर्ष को भी देखा है। मैंने उस माँ बाप के दर्द का देखा है जिसका बेटा देश की आन बान के लिए लड़ रहा है। मित्रों, कितना संघर्ष है एक सैनिक के जीवन में, परंतु इसके बावजूद भी वो दृढ़तापूर्वक अपने देश के स्वाभिमान को बचाने के लिए हमेशा तत्पर रहता है। वीर शहीदों का सम्मान करने की हमें योग्यता नहीं है, परंतु आज हम उनको सम्मानित करने के लिए यहाँ पर आए हैं।
7 दिसंबर तक यह लगभग जो है 1734 वीर शहीदों के आंगन से मिट्टी उठाकर यह उनको सजो करके और ये सैन्य धाम पर पहुंचाई जाएगी और सैन्य धाम में इस मिट्टी का उपयोग होगा। यह वीर सपूतों की धरती को जोड़ा जाएगा, यह हम जानते हैं। मुझे खुशी है कि गणेश जोशी जी ने इन शहीद परिवारों को ताम्रपत्र देने का निश्चय किया है।
पौड़ी गढ़वाल के यमकेश्वर विधानसभा पहुंचे अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के विधानसभा पर्यवेक्षक और पूर्व मेयर रमा खलखो का ब्लॉक प्रमुख महेंद्र राणा ने पुष्पगुच्छ भेंट कर स्वागत किया। इस दौरान द्वारीखाल में उन्होंने कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की और आगामी विधानसभा चुनाव के लिए कार्यकर्ताओं का मार्गदर्शन भी किया। इस दौरान रमा खलखो ने ब्लॉक प्रमुख महेंद्र राणा के द्वारा कराए गए विभिन्न कार्यों की तारीफ भी की।
बड़े अच्छे अच्छे सुझाव उन्होंने दिए, किस तरह से हम बूथ मजबूत करें, किस तरह से कांग्रेस को और पूरी विधानसभा मजबूत करें। और मैं उनका बहुत बहुत दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आपने जो सुझाव दिए हम उनको ग्राउंड में जल्दी से जल्दी लाके इम्प्लीमेंट करके और कांग्रेस को यमकेश्वर विधानसभा में मजबूत करेंगे।
टिहरी जिले के तहसील धनौल्टी में पूर्व प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की जयंती के मौके पर जौनपुर ब्लॉक कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष सुरेंद्र रावत ने 5 न्याय पंचायतों में अभियान चलाया, जिसमें सभी न्याय पंचायत अध्यक्ष और पदाधिकारी सम्मिलित रहे। कांग्रेस जन जागरण अभियान के तहत लोगों को कांग्रेस की नीतियों और कार्य योजनाओं के बारे में बताया गया, जिसमें हर न्याय पंचायत के वरिष्ठ कांग्रेसी और वरिष्ठ मातृ शक्तियों को शॉल भेंट कर सम्मानित भी किया गया।
2022 विधानसभा चुनाव को लेकर टिकट की दावेदारी पर दावेदारों ने भी अपनी ताल ठोकनी शुरू कर दी है। इसी के तहत हल्द्वानी सीट पर पूर्व दर्जा राज्य मंत्री और वरिष्ठ कांग्रेस नेता ललित जोशी ने भी अपनी दावेदारी पेश की है। ललित जोशी ने कहा कि हर कार्यकर्ता को अधिकार है कि वो अपनी दावेदारी हाईकमान के सामने रखे। उन्होंने कहा कि अगर कांग्रेस परिवारवाद को छोड़कर अन्य व्यक्ति को टिकट देगी तो हल्द्वानी में कांग्रेस की स्थिति बेहतर होगी।
देखिए, स्पष्ट बता दे रहा हूं, कैमरा कह रहा हूं, परिवारवाद के बिल्कुल खिलाफ हूं मैं औरों का नहीं जानता और क्या कह रहे हैं मुझे नहीं पता, लेकिन मैं कांग्रेस के साथ हूं और लेकिन मैं परिवारवाद का बिल्कुल किसी हालत में समर्थन नहीं कर सकता। मैंने ज़िंदगी भर कांग्रेस की राजनीति करी, दो दो बार मेरे टिकट कटे हैं, लेकिन मैंने कभी कांग्रेस नहीं छोड़ी। मैंने कभी कांग्रेस नहीं छोड़ी। कांग्रेस का एक बिल्कुल आम सदस्य होने के बाद भी कई चीज़ों को मैं पी गया, ठीक है। तो मैं आज भी कहता हूं कि देखिए, कांग्रेस सही पात्र को टिकट दे, मैं सिर्फ अपने लिए नहीं कह रहा, कांग्रेस सही पात्र को टिकट दे, सब मिलकर क्यों नहीं लड़ाएंगे।
चंपावत जिले के मां बाराही धाम देवीधुरा में 5 दिवसीय दीपोत्सव महोत्सव का सोमवार को विशेष पूजा अर्चना और छोला नृत्य के साथ आगाज हो गया। पहली बार चंपावत जिले के मां बाराही धाम देवीधुरा में इस प्रकार के कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। 16 से 18 नवंबर तक शैक्षणिक गतिविधियों के साथ साथ खेलकूद और अन्य प्रतियोगिताएं होंगी, तो वहीं 19 को खेल प्रतियोगिता, पुरस्कार वितरण और भंडारे के साथ महोत्सव का समापन होगा।
माँ बाराही धाम में इस वर्ष माँ बाराही दीपोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। इस आयोजन का आज विधिवत उद्घाटन हुआ, जिसमें विभिन्न क्षेत्रों से झांकियां निकाली गई और कार्यक्रम को सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत किए गए।
जैसा कि आज माँ बाराही धाम देवधुरा में दीपोत्सव का आयोजन किया गया, जिसमें हमारे समस्त क्षेत्रीय जनप्रतिनिधि, समस्त युवा वर्ग, माँ बाराही मंदिर कमेटी के समस्त सभी लोग और चार खाम सात थोक के लोग इसमें सम्मिलित हुए। इसका उद्घाटन हमारे प्रधान पुजारी जी द्वारा यहाँ पर किया गया, जिसमें हमारे सभी स्कूलों ने झांकियां निकाली, पूरे बाजार क्षेत्र में पूरी झांकी निकाली गई। उसके बाद हम सब लोग परिक्रमा मार्ग से आकर माँ बाराही मंदिर कमेटी में सांस्कृतिक कार्यक्रम किए गए।
क्या है देवभूमि की जनता का मूड? किसकी बातें हैं सच और कौन बोल रहा है झूठ? कितना बढ़ चला है प्रदेश में चुनावी पारा? कामकाज में कौन जीता और कौन हारा? 2022 के चुनावी समर में किसका होगा मंगल? देखिए देवभूमि का दंगल 2022 का विधानसभा चुनाव सिर्फ samvaad365 पर।